राजा ययाति की कथा भागवत में मैं बार बार सुनाता हूं इसलिए कि राजा का इतना भोग भोगने की इच्छा है कि अपने बेटे की जवानी लेकर भोग भोगता रहा, फिर भी तृप्त नहीं हुआ। अपने बेटे की जवानी को लेकर भी तृप्त नहीं हुआ। एक दिन उसने पशुओं को उन्हीं भोगों में लिप्त देखा जिसमें वो खुद लिप्त था, तो उसने सोचा मुझ में और इसमें क्या अंतर है। We are sleeping, animals also sleeping. We are eating, they are also eating. We are earning, they are earning. We have children, they have also children. What is the difference between animals and human being? Nothing. Hindi बोलूं क्या? समझ में आ गई? हम कमाते वो भी कमाते, हम खाते वो भी खाते, हम सोते वो भी सोते, हम पे भी बच्चे उन पे भी बच्चे, तुम पे भी फैमिली उन पे भी फैमिली। क्या अंतर है मानव में और पशुओं में? अंतर है। हम यहाँ कथा करा सकते हैं, वो नहीं करा सकते। हम अनाथ आश्रम बनवा सकते हैं, वो नहीं बनवा सकते। हम भजन कर सकते हैं, वो भजन नहीं कर सकते। हम तीर्थ जा सकते हैं, वो नहीं जा सकते। हम परोपकार कर सकते हैं, वो नहीं कर सकते। ये अंतर है। और जिसमें ये अंतर है वही मानव है, और जिसमें अंतर नहीं है वो इंसान होकर भी जानवर है। अब ये तुम्हारी ड्यूटी है कि हमको इंसान बनना है कि इंसान होकर भी पशु बनना है, ये हमारी ड्यूटी है, ये आप सीखें। तो राजा ययाति ने जब पशु को देखा कि ये भी तो ऐसे ही भोगों में लिप्त है जैसे मैं, तो उससे वैराग्य हो गया और तब से उसका कल्याण हो गया। तो हमें भी ऐसी कथाएं सुनकर वैराग्य होना चाहिए। जब संतान संभालने योग्य हो जाए तो घर में ही रहकर, घर को छोड़कर सिर्फ भगवान के भजन में और अपने आत्म कल्याण का चिंतन लेकर जीवन का उद्देश्य बना लेना चाहिए। तो मेरे प्यारे, भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्य मथुरा में, मथुरा एक पुरातन नगरी है। वहां के राजा उग्रसेन जो कि बड़े धर्मात्मा राजा हैं, उनका पुत्र है कंस। पर कंस ताको सुबन बहुत बड़ो पापी, ताको सुबन कंस अति पापी, असुर बुद्धि भयो जग संतापी। वो बहुत बड़ा पापी है। देखिए ये भी सुन लीजिए एक बात, ये जरूरी नहीं कि माँ बाप अच्छे हैं तो औलाद अच्छी होगी और माँ बाप बुरे हैं तो औलाद भी बुरी होगी, ये कोई जरूरी नहीं है। ये पूर्व जन्म के संस्कार डिपेंड हैं। कई बार बुरे माँ बाप के यहाँ अच्छी औलाद आ जाती है, कई बार अच्छे माँ बाप के यहाँ बुरी औलाद आ जाती है। कई लोग कह देते ना, अरे माँ बाप तो इतने अच्छे थे, इतना बुरा बड़ा लड़का कैसे हो गया? हो गया ना भाई, पुराने संस्कार है उसके।
अच्छे बाप की औलाद बनना उसके भाग्य में था, पर अच्छा इंसान बनना उसके भाग्य में नहीं। ये उसका भाग्य है, याद रखिए इस बात को। तो आपके घर में पत्नी और पति अच्छे मिल जाएं, ये आपका भाग्य। बच्चे अच्छे मिल जाएं, आपका भाग्य। और यही दो तीन ज्यादा अच्छे लोग रहते, माँ बाप अच्छे मिल जाएं, पति पत्नी अच्छे मिल जाएं और बेटे बेटी अच्छे मिल जाएं। इन तीन जगह पर अगर आपके भाग्य ने आपका साथ दिया तो फिर परलोक संवारने में आपको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। माँ बाप अच्छे हैं तो हमें तार देंगे, हम अच्छे हैं तो उन्हें तार देंगे, बच्चे अच्छे हैं तो वो हम सबको तार देंगे। एक अच्छा निकल जाए, एक अच्छा व्यक्तित्व कईयों को तार देता है। एक घर में एक साधु हो जाए ना तो 14 पीढ़ी तर जाती है। ताली बजाओ, ताली बजाओ। तुम मत बनना साधु, रुको अब कम करो, कम करो, ताली कम करो। तुम मत बनना साधु, उम्मीद रखना कि तुमसे पहले कोई बन गया हो, क्योंकि औलाद को भी नहीं बनने दोगे तुम साधु। कौन कौन चाहता मेरा बेटा बाबा जी हो जाए? क्या बात है। इसीलिए कहते धर्म अभी खत्म नहीं हुआ। यहां पर भी कम से कम 10 लोगों ने हाथ उठा दिया कि मेरा बेटा साधु बन जाए। क्या बात है। भगवान आपकी इस हिम्मत को हमेशा बनाए रखे। और अगर देखो, जिन साधुओं पे हम उंगली उठाते हैं ना, आज हमारे घर में कोई साधु बने तो हिम्मत नहीं है। हम खुद नहीं चाहते कि हमारा बेटा साधु बन जाए, और उन्हीं महात्माओं पे कितनी उंगली उठा देते हैं हम। एक अच्छा व्यक्ति कई पीढ़ी तार सकता है। उग्रसेन धर्मात्मा हैं, लेकिन उनका पुत्र पापी है कंस। तो एक बार अपने सोचता था कि लोगों का, हमारी छवि लोगों में खराब है, लोग हमको दुष्ट समझते हैं, तो छवि सुधारने के लिए क्या करें। तो उसने अपनी चचेरी बहन देवकी का विवाह वसुदेव जी के साथ में किया और बहुत सारा दहेज दिया, बहुत सारा। तो अपनी बहन को पहुंचाने के लिए, दहेज की बात आ रही है, करूं कि नहीं है? मैं पटना में था, वहां पर एक बेटी मेरे सामने बहुत रोई। हो सकता है मैं भी वो वीडियो आप लोगों ने देखा हो, शायद कुछ लोगों ने जरूर देखा होगा वो वीडियो। और दूध वाला किस किस ने देखा है वो वीडियो, जो अभिषेक के लिए एक बच्ची पूछती है हमसे, हाँ वो सबने देख ला, वो बहुत पहुंचा वो वीडियो। और जो जिसमें दहेज के लिए एक बेटी रो रही थी वो भी देखा होगा आप लोगों ने। और वो पद्मावती देखी क्या? हाँ वो भी देखी है। कई कई ये सब चीजें धर्म के प्रचार के लिए।